नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे channel UPSC world for IAS। I hope कि आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी। जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं इसका नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी, और अभी मैं आपको एक और प्रॉमिस कर रही हूँ कि इसका भी मैं नेक्स्ट बनाऊंगी, क्योंकि ये मैं बताने जा रही हूँ आपको कि आप परफेक्ट क्यूब नंबर का CUBE ROOT कैसे निकालेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इम्परफेक्ट जो नंबर होते हैं उनका स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे, वो भी बहुत ही कम समय में और कुछ ट्रिक के साथ। ठीक है, तो इसीलिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें एंड लाइक करें। ठीक है, तो अब हम चलते हैं कि जो बड़ी बड़ी संख्याएं आती हैं जिनको देख के हम डर जाते हैं, उनका हम CUBE ROOT कैसे निकालें। और मैं आपसे दावा कर रही हूँ, जब आप वीडियो देखेंगे तो आप बिलीव भी करेंगे कि ये उससे भी ज़्यादा इजी है। जो CUBE ROOT मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है ना, सॉरी स्क्वायर रूट, उससे भी ज़्यादा इजी है ये। ये तो और जल्दी निकल जाएगा। अगर मैं उसको थ्री सेकंड बोल रही हूँ तो ये तो फिर आप टू सेकंड में कर ले जाएंगे। ठीक है, लेकिन पूरा अच्छे से समझने और प्रैक्टिस करने के बाद, बिना समझे और बिना प्रैक्टिस करे आप प्लीज क्लेम ना करें कि नहीं मैम ये तो आपने ऐसे ही बोल दिया, ये तो बहुत टाइम ले रहा है। नहीं टाइम लेगा, आप देखिए करिए, बिल्कुल भी टाइम नहीं लेगा। कुछ पॉजिटिव रिव्यू भी आए हैं मेरे पास, सो वो भी बच्चे हैं, तो ऐसे आप भी प्रैक्टिस करेंगे तो आपका भी हो जाएगा। ठीक है, अब शुरू करते हैं कि हम कैसे निकालेंगे CUBE ROOT. तो हमने मैंने यहाँ पे ये पहले लिया है फोर डिजिट। ठीक है, तो इसके लिए भी आपको यही करना है कि आपको आपको एक से लेके दस तक का क्यूब जो है वो याद होना चाहिए, और इसीलिए मैंने लिख दिया है बिकॉज मैं यहाँ समझाऊंगी, वरना तो आप बस अपने माइंड में फीड कर लीजिए, उतना ही काफ़ी है। और इतना तो आपको याद करना पड़ेगा। देखिए मैं आपसे हमेशा से बोल रही हूँ कि आप लोग से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है, आप इतने बड़े बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इतना तो आपको याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा याद करने के लिए नहीं कह रही हूँ। अब हम शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। ठीक है, तो जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, यहाँ भी हम ऐसे ही करेंगे। यहाँ भी हम क्या करेंगे, यहाँ भी हम यूनिट डिजिट या इकाई अंक को ही देखेंगे, और यहाँ भी इनके भी हम इकाई अंक को ही देखेंगे, जो आखिरी नंबर है एक आठ सात चार पाँच छः तीन दो नौ जीरो। ठीक है, इन्हीं को हम देखेंगे। और ये मैंने लिख दिया है, आप याद कर लीजिए, नहीं याद किया तो मतलब लिख लीजिए, नहीं आपको याद हो तो आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो हमने लिया छः, तो यहाँ छः किस में आ रहा है ये देखते हैं हम, किस में आ रहा है छः। देखिए आखिर में पूरा देखेंगे तो सिर्फ दो सौ सोलह, जो क्या है सिक्स। ठीक है, सिक्स में आ रहा है, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे, पहला स्टेप हमारा हो गया सिक्स, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, मैं कंपेयर करके इसलिए पढ़ाती हूँ ताकि आपको इजी रहे, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था स्क्वायर रूट में स्क्वायर की बात होती थी, स्क्वायर रूट की बात होती थी, इसलिए हम दो को इग्नोर करते थे, लेकिन यहाँ पे हम क्यूब की बात करें, इसलिए अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हम थ्री को इग्नोर करेंगे। ये मैं कंपेयर इसलिए करती हूँ ताकि फिर आपको ऐसे याद ना करना पड़े, ये बहुत ईजी हो जाता है, बिकॉज मैं भी ऐसे ही करती हूँ, इसीलिए क्या करती थी, सॉरी, ठीक है, अभी भी करती हूँ क्योंकि पढ़ाई की तो कोई उम्र नहीं होती मुझे लगता है, ठीक है। तो ये हमने कर लिया, दो स्टेप हमारे हो गए। अब हम चलते हैं जो हमारी आखिरी डिजिट बची है, यानी कि जो पहली है, इसको देखेंगे हम फोर, ठीक है। अब जैसे हम वहां क्या करते थे, स्क्वायर में भी हम देखते थे किन दोनों के बीच लाई कर रहा है, छोटा वाला लेते थे, बस यहाँ भी यही करना है। देखिए कितना इजी है। अब यहाँ ये फोर किसका है, दो का है आठ और एक का है एक, तो इन दोनों के बीच लाई कर रहा है, इन दोनों में छोटा कौन है, वन, तो हम इसके लिए जगह ले लेंगे वन। बस यही हमारा आंसर है। है इजी? आपको खुद को लग रहा होगा। चलिए फिर से एक एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ भी हम इसका इकाई अंक और यूनिट डिजिट को हम देखते हैं टू, तो टू किसके इकाई अंक में या किसके आखिरी नंबर है टू, देखो ये ये हम चले, ये है पांच सौ बारह, आठ का, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ले लिया आठ, ठीक है, आठ ले लिया हमने यहाँ पे। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, यहाँ क्यूब की बात हो रही है इसलिए हम तीन को इग्नोर करेंगे। हमने यहाँ तीन को इग्नोर करा, अब हम इस पे फोकस करेंगे फाइव पे। तो पांच जो है वो किसका, किस में आ रहा है, अब देखिए वही किसके बीच में लाई कर रहा है, वन और एट के बीच में लाई कर रहा है, और इनमें छोटा कौन है, वन, बस तो हम वन ले लेंगे, यही हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब इसे थोड़ी बड़ी संख्या लेती हूँ, तो चार थी मैंने छह ले ली है, ठीक है। अब हमने छह ले ली है। अब हम इसको कैसे करेंगे, देखिए मैं आपको बताती हूँ। इसमें हम क्या करने वाले हैं, ये देखिए, अब हम यहाँ भी क्या करेंगे, सबसे पहले वही स्टेप है, बहुत सिंपल है। इस तरह से आप और भी बड़ी कर ले जाएंगे। ये हमने इकाई वाली संख्या देखी, यूनिट डिजिट देखी हमने, आखिरी नंबर तीन, और तीन जो है वो किस में आ रहा है, ये देखिए ये आया तीन सौ तैतालीस जो कि है सात का, ठीक है। तो हमने यहाँ इसका हम प्लेस छोड़ेंगे हमेशा और ये यहीं पे आएगा यूनिट डिजिट, ठीक है, को देखते हुए जो आएगा तो वो यूनिट पे ही आएगा सेवन। अब हमने क्या बताया, जैसे मैं पहले ही बताया कि क्यूब की बात हो रही है तो हम यहाँ तीन करेंगे, हमने स्क्वायर की बात की थी, हमने दो को इग्नोर किया था, हमने कर दिया। अब ये तीन बचा, जो भी बच रहा है उस पर फोकस, जैसे यहाँ एक बच रहा था, अब यहाँ ये तीन बच रहा है वन एट्टी फाइव, अब हम ये देखेंगे कि किसके स्क्वायर के बीच में ये लाई कर रहा है। One eighty five, one eighty five, five, ये ये इन दोनों के कर रहा है, आई थिंक सो। 125 से बड़ा है और दो से दो सौ सोलह से छोटा है, यानी कि इनके बीच में आएगा। और मैंने क्या बताया था कि हम छोटा वाला लेंगे हमेशा, हम क्या लेंगे 5, तो यहाँ आ गया 5, यानी कि 57 जो है वो हमारा आंसर हो गया। ठीक है, देखिए कितना इजी है, उससे भी ज्यादा इजी है, बस इसको समझना है थोड़ा, तो समझने के लिए टाइम लगेगा आपको। और आई होप, मुझे लगता है आपको वीडियो पसंद आई होगा। प्लीज अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज लाइक जरूर करें, कमेंट बॉक्स में अपना रिव्यू जरूर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ में आप आती हूँ। Okay, thank you so much.